बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेंट्रल बैंक इंडिपेंडेंस के टॉपिक को कंप्लीट करने के बाद हम एक इंतहाई इंपॉर्टेंट टॉपिक का आगाज कर रहे हैं, which is uh, the topic is monetary policy rules versus discretion debate. This is very important debate in the monetary policy literature. Issue ये है कि मॉनेटरी पॉलिसी सेंट्रल बैंक बनाता है और इंप्लीमेंट करता है, लेकिन वो पॉलिसी दो तरह से बनाई जा सकती है, या डिस्क्रिशनरी हो सकती है या रूल बेस्ड हो सकती है। तो इनमें से कौन सी चॉइस बेहतर है, इसके ऊपर डिबेट है दुनिया में। लेकिन बजाय इससे कि हम पहले डिबेट स्टार्ट करें, मैं पहले ये इंट्रोड्यूस करवा दूं कि डिस्क्रिशन से क्या मुराद है मॉनेटरी पॉलिसी में और रूल से क्या मुराद है। जब हम डिस्क्रिशन की बात करते हैं, इसका मतलब है कि जब सेंट्रल बैंक मॉनेटरी पॉलिसी के डिसीजंस ले रहा होता है तो जैसे जैसे इकोनॉमिक सिचुएशन चेंज होती जाती है, अकॉर्डिंगली सेंट्रल बैंक अपने डिसीजंस चेंज कर सकता है, यानी कि अडेप्ट करता जाता है। जबकि जो रूल बेस्ड पॉलिसी होती है वो कहलाती है कमिटमेंट, यानी कि एक फर्म कमिटमेंट होती है। पहले से ये होता है कि अगर इस किस्म की सिचुएशन होगी, अगर अनएम्प्लॉयमेंट ऐसे होगी, अगर इन्फ्लेशन रेट ऐसे होगा, एक्सचेंज रेट ऐसे होगा, तो पहले से एक डिजाइन किया जाता है कि सेंट्रल बैंक ऐसे ऐसे रिएक्ट करेगा, अपनी पॉलिसी अकॉर्डिंगली ऐसे चेंज करेगा। तो एक है कि सेंट्रल बैंक हालात के मुताबिक अपनी पॉलिसी खुद चेंज करता जाता है। रूल में यह है कि पहले से एक प्लान बनाया जाता है कि अगर सिचुएशन इस तरह से होगी तो सेंट्रल बैंक इस तरीके से रिएक्ट करेगा, अगर इन्फ्लेशन रेट ज्यादा होगा तो पॉलिसी कितनी टाइट करनी पड़ेगी, इन्फ्लेशन रेट कम होगा तो पॉलिसी को किस तरफ ले जाना होगा। ये पहले से प्लान बना लिया जाता है और उसके ऊपर सेंट्रल बैंक की कमिटमेंट शो करनी होती है। अब हम ये देखते हैं कि रूल वर्सेस डिस्क्रिशन में डिस्क्रिशन के अगेंस्ट आर्गुमेंट्स ज्यादा हैं लिटरेचर में। तो हम भी यहां पे देखते हैं कि डिस्क्रिशन कैसे गलत हो सकता है। सबसे पहला पॉइंट जिसको हमने बड़ी डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, टाइम इनकंसिस्टेंसी प्रॉब्लम, जिसका मतलब यह है कि जो ऑप्टिमल प्लान्स होते हैं वो कोई भी इंसान अपनी लाइफ में उनके ऊपर टाइम कंसिस्टेंट नहीं रहता, यानी कि उनको खुद ही चेंज कर देता है over time short term benefits के लिए। बिल्कुल उसी तरीके से सेंट्रल बैंक के जो एक लॉन्ग टर्म बेनिफिशियल प्लान्स होते हैं मॉनेटरी पॉलिसी के, शॉर्ट टर्म गेन के लिए सेंट्रल बैंक उनसे डिविएट कर सकता है, जिसे हम कहते हैं टाइम इनकंसिस्टेंसी प्रॉब्लम। इसी वजह से लोगों की एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन जो है वो बड़ा हाई होता है और इकोनॉमी में इन्फ्लेशन हमेशा ज्यादा होता है। इसे इन्फ्लेशनरी बाइस्ड पॉलिसी भी कहते हैं। अब ये जो डिस्क्रिशन है, चूंकि इसमें कोई कमिटमेंट नहीं होती, इसमें सेंट्रल बैंक जो है वो टाइम टू टाइम अपने डिसीजन चेंज कर सकता है, तो इसमें एक टेंडेंसी मौजूद रहेगी कि सेंट्रल बैंक जो है वो टाइम इनकंसिस्टेंसी प्रॉब्लम का शिकार हो जाए। मतलब यह है कि जब लोग अपनी एक्सपेक्टेशंस बना लें।
इन्फ्लेशन के बारे में और उसके मुताबिक अपने प्लान सेट कर लें, वेजेस के कॉन्ट्रैक्ट कर लें, सेविंग का डिसीजन ले लें, इन्वेस्टमेंट का डिसीजन ले लें, और उसके बाद सेंट्रल बैंक अगर मॉनेटरी पॉलिसी को फॉर एग्जांपल लूज कर दे, चाहे पॉलिटिकल प्रेशर की वजह से करे, तो ऐसा होगा कि इकोनॉमी में चूंकि वेज के कॉन्ट्रैक्ट्स हो चुके हैं तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन एकदम से नहीं बढ़ेगा, लेकिन इकोनॉमी में मनी सप्लाई ज्यादा हो जाएगी, इंटरेस्ट रेट कम हो जाएगा, तो इकोनॉमिक एक्टिविटी एकदम ज्यादा हो जाएगी। तो ये टेम्पटेशन रहती है डिस्क्रिशन के अंदर। अब हमने ये बड़ी डिटेल में चीजें पढ़ ली हैं कि जो बेस्ट पॉलिसी होती है लॉन्ग रन में, that is not to pursue expansionary policy, यानी कि सेंट्रल बैंक को ऐसे शॉर्ट टर्म गेन के लिए अपनी पॉलिसी को लूज नहीं करना चाहिए, बल्कि लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स को हमेशा ज़हन में रखना चाहिए, जो कि प्राइस स्टेबिलिटी उसका लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव है। अच्छा, अब होता यह है कि जो वेजेस और प्राइसेस होती हैं ये हमेशा एक्सपेक्टेशन के ऊपर बेस करती हैं। अगर वर्कर निगोशिएट करता है वेज को, या फर्म का मैनेजर वेज जब बढ़ा रहा होता है वर्कर की, तो वो हमेशा इन्फ्लेशनरी एक्सपेक्टेशन को देख रहा होता है। अब जब के एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन जो है ज्यादा हो जाए तो हमें पता है फिर वर्कर्स भी खुद शोर मचाएंगे ज्यादा वेजेस के लिए, या उनकी मैनेजमेंट भी ज्यादा वेजेस की तरफ जाएगी। अब अगर सेंट्रल बैंक डिस्क्रिशनरी पॉलिसी की वजह से क्या करे, डिस्क्रिशनरी पॉलिसी की वजह से उसमें यह टेम्पटेशन हो कि वो पॉलिसी लूज कर दे शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव्स के लिए, तो इन्फ्लेशन रेट हाई हो जाएगा, जिसकी वजह से जो है वो एक्सपेक्टेशंस पे इफेक्ट पड़ेगा और फिर वर्कर्स की नेगोशिएशन जो है वो उसके अकॉर्डिंगली वो हायर वेज की तरफ होंगी। तो इसका मतलब है वेजेस और प्राइसेस बढ़ना शुरू हो जाती हैं। और एक बात बड़ी क्लियर है जो हम बड़ी डिटेल में ये चीजें डिस्कस कर चुके हैं कि जरूरी नहीं है कि central bank actually loose monetary policy adopt करे, नहीं, अगर डिस्क्रिशन है और सिर्फ ये टेम्पटेशन पाई जाती है कि सेंट्रल बैंक ऐसा कर सकता है, तो भी वर्कर्स हायर साइड पे अपनी एक्सपेक्टेशंस रखेंगे इन्फ्लेशन की, और वेजेस और प्राइसेस बढ़ जाएंगी even without any change in economic activity और आउटपुट। तो ये तो बड़ा नुकसानदेह होगा। आपने पढ़ा था लॉन्ग रन का फिलिप्स का वर्टिकल है, लॉन्ग रन का एग्रीगेट सप्लाई का वर्टिकल है, जिसका मतलब है प्राइसेस या इन्फ्लेशन ज्यादा भी हो जाएं, इकोनॉमिक एक्टिविटी और अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो लॉन्ग रन में एक कांस्टेंट जगह पे रहते हैं, कांस्टेंट वैल्यू पे रहते हैं। तो ये तो सरासर नुकसान है, इन्फ्लेशन ज्यादा हो जाए, इकोनॉमिक एक्टिविटी ज्यादा ना हो, वो अपने लेवल पे कांस्टेंट रहे, अनएम्प्लॉयमेंट अपने लेवल पे कांस्टेंट रहे। फिर सोल्यूशन क्या है इन प्रॉब्लम्स का? सोल्यूशन है लॉन्ग टर्म कमिटमेंट। और जो लॉन्ग टर्म कमिटमेंट होती है इसी को तो रूल कहते हैं, यानी कि सेंट्रल बैंक को डिस्क्रिशन की इजाजत ही ना हो कि वो अपनी मर्जी से पॉलिसी चेंज कर सके, बल्कि एक रूल बेस्ड पॉलिसी होनी चाहिए।
अब जब ये क्लियर हो गया कि रूल बेहतर है तो हम ये देखते हैं कि जो रूल हैं वो कितनी टाइप्स के होते हैं। रूल दो टाइप का होता है, एक होता है नॉन एक्टिविस्ट रूल और एक होता है एक्टिविस्ट रूल। जो नॉन एक्टिविस्ट रूल्स हैं लिटरेचर में वो ज्यादातर जो मॉनेटरिस्ट स्कूल ऑफ थॉट है उनकी तरफ से जो लिटरेचर में दिए गए हैं। उनमें सबसे पहला जो है वो constant money growth rate rule है, यानी कि आप मनी ग्रोथ जो है उसका एक कांस्टेंट रेट रख लें, फॉर एग्जांपल फाइव परसेंट, तो पाकिस्तान में हर साल मनी फाइव परसेंट से ग्रो करे तो बस ये मॉनेटरी पॉलिसी होगी, ये रूल बेस्ड पॉलिसी कहलाएगी। अब ये थोड़ा ज्यादा रिजिड है, मॉनेटरिस्ट ने कुछ इससे थोड़े फ्लेक्सिबल रूल्स भी दिए हैं, जैसे अगर ओवर टाइम जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट ना हो, फ्लक्चुएट करे, तो वेलोसिटी के मुताबिक जो है वो सेंट्रल बैंक अपनी मनी के ग्रोथ को थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकता है। क्योंकि हमने इक्वेशन ऑफ एक्सचेंज में या क्वांटिटी थ्योरी ऑफ मनी में यह पढ़ा था कि M V is equal to P Y, money into velocity is equal to price into output. तो मनी इनटू वेलोसिटी होता है, तो जैसे जैसे वेलोसिटी चेंज हो उसको कंपेंसेट करने के लिए central bank money supply change कर सकता है। बस रूल में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी है। अच्छा, ये सारे नॉन एक्टिविस्ट रूल हैं और ये कहते हैं कि मनी को बस आप या कांस्टेंट रखें या कांस्टेंट रेट से ग्रो होने दें या सिर्फ इतना चेंज करें जितनी वेलोसिटी चेंज हो रही है। इसके पीछे रीजन क्या है? रीजन ये है कि मॉनेटरी स्कूल ऑफ थॉट के मुताबिक जो आउटपुट में या इकोनॉमिक एक्टिविटी में चेंजेस आती हैं वो मनी ड्रिवन होती हैं, मनी की वजह से आती हैं। तो अगर आप मनी को कांस्टेंट कर दें या उसके ग्रोथ रेट को कांस्टेंट कर दें तो इकोनॉमिक एक्टिविटी स्टेबल हो जाएगी और प्राइसेस स्टेबल रहेंगी। ये उसके पीछे लॉजिक है। अब दूसरी तरफ हमारे पास है एक्टिविस्ट रूल जो केन्सियन स्कूल ऑफ थॉट की तरफ से प्रेस्क्राइब किए जाते हैं। उसमें क्या है कि जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है वो आउटपुट और इन्फ्लेशन के लिए रिएक्शनरी होती है। मसलन अगर आउटपुट गैप पॉजिटिव हो जाए, आउटपुट अपने पोटेंशियल से बढ़ जाए तो पॉलिसी टाइट करनी पड़ेगी। इन्फ्लेशन अगर अपने टारगेट से एक्सीड कर जाए तो पॉलिसी टाइट करनी पड़ेगी। तो ये रिएक्शनरी पॉलिसी कहलाती है, यानी कि ये कांस्टेंट टाइप रेट नहीं है कि इंटरेस्ट रेट या मनी सप्लाई को आप कांस्टेंट कर दें या कांस्टेंट रेट से ग्रो होने दें, नहीं। जैसे जैसे आउटपुट और इन्फ्लेशन चेंज हो रहे हैं या और कोई मॉनेटरी पॉलिसी का ऑब्जेक्टिव है वो उस वो अगर मिस होता नजर आता है, ऑब्जेक्टिव अचीव होता नहीं नजर आता, तो अकॉर्डिंगली रूल प्रेस्क्राइब करता है कि आप इस तरीके से अपना इंस्ट्रूमेंट चेंज करें। इसकी एक एग्जाम्पल टेलर रूल है जो हमने पीछे एक लेक्चर में डिटेल में डिस्कस कर लिया, जिसके मुताबिक short term interest rate output gap और इन्फ्लेशन गैप दोनों को रिस्पॉन्ड करता है, उसके मुताबिक जो है वो शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट का टारगेट सेट होता है। Thank you.